हाई फ्रेंड्स मैं हूँ आपके साथ नमृता के जी एफ को लेकर खूब बाते हुई के जी एफ चाप्टर टू आया तो फिर उसके भी खूब चर्चे हुए टीजर में दिखाई दी यश की जलक ने हर किसी को अपना दीवाना बनाया जिसने भी टीजर देखा उसी ने कहा कि ये चाप्टर तो पुराने चैप्टर से भी अलग लेवल का होने वाला है दिल्चस्प बात ये है कि जितनी चर्चा फिल्म के में लीड हीरो यानि कि यश की हो रही है उतनी ही चर्चा मुख्य खलनायक अधीरा की भी हो रही है अब ये कहा जा रहा है कि अधीरा और रॉकी के बीच फिल्म में जबरदस अक्शन सीक्वेंस होगा। ये ऐसा फेस ओफ होगा जो हर किसी का दिल दहला देगा। अब ये भी किसी से छिपा रही है कि जब जब संजदत परदे पर खलनायक बन कर आए हैं तब तब उन्होंने समा बान दिया है। अगरीपाथ हो या पानीपाथ या फिर कुछ साल पहले आई उनकी फिल्म में। मतलब उनके सामने तो अच्छे अच्छे भी फी के नजर आते हैं। अब इन सब के बीच सभी को इंतजार है अधीरा और रौकी के बीच के फेस ओफ को देखने का। जिस तरह का लुक संजदत का नजर आया वो नेट्फिक्स की सीरीज वाइकिंग से प्रिरित लग रहा है। ये बेहत डरा देने वाला है और साथी साथ खौफनाग भी। फिल्म को देखने के बाद अगर आप सच में अधीरा से नफरत करने लगें तो समझ जाईएगा संजदत ने अपने किरदार के साथ इंसाफ कर दिया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें अधीरा सूरेवर्धन का भाई है जिसका सपना है कोलार गोल्ड माइन पर राज करने का। उधर रॉकी भी चाहता है कि वो इस सोने की खदान पर राज करे। इसलिए रॉकी और अधीरा की लड़ाई आमने सामने की होगी। इस सीरीज की पहले फिल्म में सूरेवर्धन का ही बेटा गरूर मुख्य बिलन रहा जिसे रॉकी ने मार दिया था। अब चैप्टर टू में रॉकी और अधीरा के बीच जंग देखने को मिलेगी। हलाकि अभी तक इसके मेकर्स ने फिल्म के रिलीज होने की तारीक का एलान नहीं किया है लेकिन कहा जा रहा है कि फिल्म इसी साल जून जुलाई तक रिलीज हो सकती है। प्रशांद नील के डिरेक्शन में बनी ये फिल्म पहली कंड़ा फिल्म है जो लगभग 100 करोण के बजट में बनी है। जिस तरह से फिल्म के टीजर ने यूट्यूब पर धड़ाधर लाइक्स बटोरे और व्यूज हासिल किये उसे देखकर ऐसा लग रहा है कि ये फिल्म बॉक्स ओफिस पर पूरे देश में धुमाल मचाएगी। आप बताईए आपको क्या लगता है रॉकी और अधीरा में जब फेस ओफ होगा तो कौन चीतेगा।